सो, जैसा कि आप जानते हैं कि इसराइल के ऊपर Iran ने अटैक कर दिया है और ये अटैक बहुत ही मैसिव ड्रोन अटैक है, जिसमें कि बोला गया है कि बहुत सारे मल्टीपल अटैक्स होंगे और मल्टीपल अटैक्स हुए भी हैं। एंड अब यहाँ पे प्रॉब्लम जो है उसको समझने की ज़रूरत है और इसका इम्पैक्ट क्या मार्केट में होने वाला है ये हम समझेंगे। इंडिया की मार्केट में खास तौर पे क्या होने वाला है और पास्ट में इस तरीके की इवेंट से क्या-क्या चीज़ें हुई हैं, उनसे हम क्या पैटर्न्स को ड्रॉ कर सकते हैं और एक्चुअल में चार्ट में क्या हो रहा है, निफ्टी में क्या हो रहा है, उसी के बेसिस पे हम फिर देखेंगे एंड में कि क्या कंक्लूजन्स निकल के आ रहे हैं। तो वीडियो बहुत इंटरेस्टिंग होने वाली है, एंड तक रुकिएगा, मैं सारी बातें आपको समझाता हूँ। देखिए हो क्या रहा है, जैसे गाज़ा पट्टी पे अभी इसराइल ने हमला किया था, उसके पहले गाज़ा से एक हमला हुआ था जब योरी कोम सेलिब्रेशन हो रहा था इसराइल में। अभी इधर क्या हुआ कि उसके पहले की थोड़ी सी सिचुएशन बताता हूँ कि Iran ने कुछ टाइम पहले ही, मतलब कुछ महीनों पहले ही एक प्रदर्शनी लगाई थी, उसमें उसने अपने हथियार प्रदर्शित किए थे। हथियार भी ऐसे ऐसे थे और ऐसी ऐसी स्पीचेस आई थी जिससे ये समझ में आ रहा था कि भैया अमेरिका की ऐसी की तैसी होने वाली है, बड़ी भयंकर टक्कर होने वाली है, क्योंकि वहाँ पे उन्होंने खुला ये प्रदर्शनी लगा करके दिखाया था कि यार हमारे पास क्या-क्या कैपेबिलिटीज़ आ चुकी हैं। अब कोई कंट्री जिसके पास में इस तरीके की कैपेबिलिटीज़ हैं, किसी से डर नहीं रहा है। देखो यार अमेरिका के पास भी कैपेबिलिटीज़ हैं, समझ में आता है, लेकिन अभी रिसेंट में क्या हुआ है ना कि यूक्रेन और जो रशिया का वॉर चला है उसमें रशिया ने जो है Iran के ड्रोन्स के थ्रू यूक्रेन पे बहुत ज़बरदस्त प्रहार किए हैं। तो उससे एक Iran का मतलब छाती भी चौड़ी हुई है, उसको भी उसका भी कॉन्फिडेंस बढ़ गया कि अरे यार मेरे बनाए हुए रशिया ने यूज़ किए, रशिया की कहाँ टेक्नोलॉजी इतनी ऊपर और इतने बढ़िया वेपन्स वगैरह रशिया खुद बनाता है। तो वहाँ से जो सिचुएशन अराइज हुई है उससे हुआ ये कि Iran का कॉन्फिडेंस बहुत ज़्यादा। अभी रिसेंट में यार पाकिस्तान के ऊपर Iran ने जो है हमला कर दिया था। तो यहाँ पे अब देखो इंडिया का स्टैंड आप ये मत समझो कि इंडिया Iran की तरफ है कि इंडिया इसराइल की तरफ है। इंडिया हमेशा से न्यूट्रल रहा है इन जनरल। अगर कभी शामिल भी होना हुआ किसी वॉर में तो इंडिया अपने हितों को देखते हुए शामिल होगा, वो बात नहीं है। अभी यहाँ पे हम मार्केट में क्या हो रहा है, मार्केट पे क्या इंपैक्ट पड़ने वाला, उसको हम बारीकी से देखेंगे। देखो बड़ी सिंपल सी बात है, आप सब जानते हो कि यूएस ने सैंक्शंस लगाए हुए थे Iran के ऊपर। उन सैंक्शंस को देखते हुए अगर आप देखो तो इंडिया के लिए प्रॉब्लम क्या हो रही थी कि इंडिया, अगर आप देखो रशिया में भी जो प्रॉब्लम चल रही थी, रशिया और यूक्रेन का वॉर चल रहा था, यूएस ने वहां पे भी टंगड़ी अड़ाई हुई थी, तो अब इंडिया को सस्ता क्रूड ऑयल नहीं मिल रहा था। अब इंडिया ने किसी तरीके से रशिया से लिया, उसके बाद में रशिया ने महंगा कर दिया और देने ऐसे आनाकानी चालू हो गई, हमको चाइनीज़ उसमें करेंसी में दो। फिर इंडिया ने अपना पैतरा बदला, इंडिया ने कहा यार हमारे जो हित है वो हमको फॉलो करने हैं। तो इंडिया ने क्या किया, Iran से लेना पेट्रोल चालू कर दिया या कह लो कच्चा तेल लेना चालू कर दिया। आज की तारीख में आप एक चीज़ तो देखो यार, एक तो हवा चल रही है जो कि आपको उससे एक आपको अच्छा लगेगा कि यार ये वॉर शायद आज इम्पैक्ट कर जाएं, लेकिन आने वाले टाइम में जब कोशिश करेंगे इम्पैक्ट करने की इंडिया को तो कर नहीं पाएंगे। क्यों? आप देखो आज की तारीख में इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल्स का कितना बढ़ता जा रहा है वर्चस्व, ठीक है। तो आपको अब आसपास अपने इर्द गिर्द दिखने लग जाएंगे इलेक्ट्रॉनिक बहुत सारे व्हीकल, ठीक है। तो पहला वो। दूसरा, सोलर एनर्जी पे कितनी निर्भरता हमने बढ़ा दी है, कितनी सारी गवर्नमेंट सब्सिडी वगैरह मिल रही है। तो उससे एक चीज़ तो आपको समझ में आएगी कि गवर्नमेंट खुद अपने आप को पेट्रोल से डिकपल कर रही है, अलग कर रही है। अब पेट्रोल से कर क्यों रही है? पेट्रोल का मतलब मेरा बार बार वही कच्चा तेल से मतलब है, क्यों कर रही है इसको समझने की जरूरत है यार। देखो यार, कच्चे तेल से अगर आप अलग नहीं करोगे, देखो क्योंकि इंडिया का जो इंपोर्ट बिल है वो कच्चे तेल से ही सबसे ज़्यादा इंपैक्ट होता है, हमारा ट्रेड डेफिसिट भी उसी से बनता है। अब जब ट्रेड डेफिसिट होता है, जबकि हम अच्छा कर रहे होते हैं, बस पेट्रोल का बिल हमारे ऊपर भारी पड़ जाता है, उसकी वजह से हमारा बजट हर बार डेफिसिट जाता है। हर बार डेफिसिट जाने की वजह से क्या होता है, इंडिया डेवलपिंग कंट्री है, मतलब इंडिया जो कर रहा है वो सब मिट्टी में मिल जाता है उस जगह पे जहां पे बोल दिया जाता है इंडिया डेवलपिंग कंट्री है। इन सब सिचुएशन से डील करने के लिए बहुत बढ़िया स्ट्रेटजी लॉन्ग टर्म के लिए बनाई गई कि यार डेफिसिट के धीरे धीरे करके टारगेट्स हम सेट कर रहे हैं कि हर बार हर साल थोड़ा थोड़ा धीमा करते चले जाएंगे, क्योंकि एक डेवलप्ड इकोनॉमी डेफिसिट में नहीं जीती, उसके एक्सपोर्ट ज्यादा होते हैं इंपोर्ट से। और इंडिया का क्या हो रहा है, इंपोर्ट ज्यादा हो रहा है, पेट्रोल डीजल ये जो आपका क्रूड ऑयल है बार बार इंपोर्ट ही हो रहा है, इंपोर्ट का बिल इतना बढ़ जाता है कि एक्सपोर्ट हमारा कम पड़ जाता है और डेफिसिट कैदा होता है। अब यहाँ से जो क्रूड ऑयल के प्राइसेस जो राइज होंगे, अगर इस तरीके की सिचुएशन, देखो ये Iran से रिलेटेड नहीं है, Iran हो चाहे मिडिल ईस्ट की कोई भी कंट्री हो, जिसके यहाँ भी इस तरीके की सिचुएशन जरा सा भी, देखो यार पूरा मिडिल ईस्ट आप सब जानते हो अशांत एरिया है, वहां पे ये सब चीजें होती रहती हैं। सद्दाम हुसैन वाले टाइम पे या और कोई टाइम पे, गद्दाफी वाले टाइम पे, सब टाइम पे इसी तरीके की सिचुएशंस आती रही हैं। और उससे क्या होता है कि यार पेट्रोल के प्राइसेस बढ़ जाते हैं, फिर उसके बाद में घट जाते हैं, तो ये सब तो नॉर्मल सी बात है। लेकिन इंडिया जैसी कंट्री के साथ में क्या होता है वो समझो जरा, साथ में चाइना के साथ भी ऐसे ही होता है। ये तो कंट्रीज ऐसी हैं जो पेट्रोल पे बहुत ज्यादा निर्भर है, कच्चे तेल पे बहुत ज्यादा निर्भर है, क्योंकि डेवलपिंग इकोनॉमीज है, बहुत ज्यादा खपत होती है। अब यहाँ पे और पॉपुलेशन भी अच्छी खासी है। अब यहाँ पे जो होता है उसको समझो कि यार पहली चीज तो ये पेट्रोल का राइज करना, क्रूड ऑयल का राइज करना मतलब कि यार आपका ट्रांसपोर्टेशन महंगा हो जाना। ट्रांसपोर्टेशन महंगा होते ही क्या होने वाला है, चीज़ों के दाम महंगे होने वाले, मतलब कि एक तरीके से इन्फ्लेशन को डायरेक्ट जो है दस्तक, इन्फ्लेशन की डायरेक्ट दस्तक का मतलब आप समझ रहे हो, इंटरेस्ट रेट का हाई हो जाना, इंटरेस्ट रेट का हाई हो जाना। अब यार आपको स्टॉक मार्केट से मान लो एक्स परसेंट का रिटर्न मिल रहा था, आपको दिखा यार कि बैंक ने एक परसेंट बढ़ा दिया इंटरेस्ट रेट, आप क्या करोगे यार, थोड़ा सेफ्टी, थोड़ा क्या अच्छी खासी सेफ्टी ज़्यादा एफडी में, गवर्नमेंट सिक्योरिटीज में ज़्यादा सेफ्टी है। अच्छा गोल्ड भी भागता है ऐसे टाइम पे, सिल्वर भी भागता है। आपने कहा यार ये सेफ वाले जोन है, इनमें पैसा निकाल करके लगा देता हूँ स्टॉक मार्केट से, तो ये सबसे बड़ी बात। अब ये ग्लोबल लेवल पे होता है, क्योंकि पूरी अगर आप अभी देखो तो यूएस की मार्केट डाउन है, ठीक है, यूरोप की मार्केट डाउन है, ठीक है। उसके अलावा आप अगर देखो जाकर के इंडिया की भी फ्राइडे को डाउन ही थी अच्छी खासी, दो सौ ढाई सौ पॉइंट का करेक्शन था। उसके अलावा अगर आप देखो बिटकॉइंस और ये अपनी क्रिप्टो करेंसी मार्केट गिरी है सात से आठ परसेंट। चाइना में पता नहीं कौन सी बवाल कंपनी थी वो निन्यानवे परसेंट गिर गई। तो ये सब चीज़ें क्या इंडिकेट कर रही है कि यार देखो 99 अगर कोई कंपनी गिर रही है तो ऑब्वियस सी बात है उसमें दम नहीं होगी। लेकिन अब यहाँ पे आपके लिए भी एक इंडिकेशन खड़ा हो रहा है कि जिन कंपनियों में दम नहीं थी और आप अगर उनको बाय करके बैठे हुए थे, अपने पोर्टफोलियो में कचरा भरे हुए थे, तो वो कचरा निकलने का टाइम आ गया, मतलब मवाद निकलने का टाइम आ गया, पीप निकलने का टाइम आ गया, ये सब निकालना पड़ जाएगा आपको। इसीलिए हमेशा बोला जाता है कि यार दो रूल अगर आप फॉलो कर लो, एक तो फंडामेंटली अच्छी कंपनी, दूसरी पेनी स्टॉक में मत करो जिस कंपनी में अच्छे अच्छे प्रॉस्पेक्ट्स हैं, ये ये एक रूल हो गया। दूसरा लेवरेज कभी मत करो। अब ऑप्शन और फ्यूचर एक लेवरेज है, ठीक है, लेकिन अगर कैश में भी एक लाख रुपए आपके पास है और आप पांच लाख चार लाख का बाय कर रहे हो, वो भी लेवरेज है। तो ये पोजीशन अगर आप देखो कितने महीनों से लगातार रैली चल रही है, इस रैली के बाद में आप फिर अगर लेवरेज करो, और यहाँ पे लमसम एक हाई बन रहा है, मैं अभी आपको चार्ट पे दिखाऊंगा, मैंने सब ट्रेंड लाइन चैनल सब बना करके रखे हुए हैं, अभी आपको दिखाता हूँ। तो इस पॉइंट पे अगर आप जा करके अपनी पोजीशन को हाई कर लेते हो, मल्टीपल टाइम्स कर लेते हो, और वहां पे जाके इस तरीके करेक्शन आता है ना, जो पैसा कमाया होता है सारा चला जाता है, मूल कैपिटल भी चली जाती है। तो यहाँ पे सबसे मेन मंत्र तो ये था कि लेवरेज नहीं करना है, पहली चीज कभी नहीं करना है। मार्केट चाहे बॉटम पे हो चाहे मिड में हो, कहाँ पे हो पता नहीं चलेगा आपको, लेवरेज नहीं करना है। दूसरी चीज, फंडामेंटली अच्छी कंपनियां होंगी तो आज नहीं तो कल फिर से रिकवर कर जाएंगी। ट्रेडिंग के पॉइंट ऑफ व्यू से ये एक चिंता वाली बात हो सकती है, अरे यार ट्रेडिंग कर रहे थे, दो चार दिन के ट्रेड ले रहे थे, उसमें दिक्कत हो सकती है, बीटीएसटी वालों को दिक्कत हो सकती है, लेकिन फंडामेंटल्स के बेसिस पे जो काम कर रहे हैं उनको दिक्कत नहीं होगी। तो जितनी बात हमने समझी उससे ये समझ में आया कि यार क्रूड ऑयल के प्राइसेस अगर बढ़े अगर बढ़े तो आप ये सीधी सी बात समझ लो, किचन महंगा होने वाला है, किचन का सामान महंगा होने वाला है, इन्फ्लेशन बढ़ने वाला है। इन्फ्लेशन बढ़ने का मैंने सीधा आपको एक इंपैक्ट बता दिया कि यार आपका इंटरेस्ट रेट बढ़ जाएगा। इंटरेस्ट रेट बढ़ने का मतलब क्या हो गया यार कि इवन फाइनेंस महंगा हो जाएगा, बिजनेस करना महंगा हो जाएगा। मान लो कि अभी आप एक कार लेने जा रहे हो, उस पर एक्स अमाउंट परसेंटेज का आपको पे करना पड़ता है, आप लोन ले रहे हो, कार लोन हो चाहे होम लोन हो, सब थोड़ा थोड़ा महंगा हो जाएगा। जितना जिस भी अनुपात में क्रूड ऑयल बढ़ेगा या इन्फ्लेशन आएगा, उसी के बेसिस पे फिर अब आपकी पॉकेट पे वो बर्डन पड़ेगा, ठीक है। तो अब अगर कोई इकोनॉमी ग्रो कर रही होती तो लोन्स वगैरह डिसबर्समेंट होता है, उसी के बेसिस पे और चीजें आगे खरीदी जाती हैं, लगातार इस तरीके की चीजें होती हैं। तो उससे अब देखो लगातार टाइम तक अगर ये अगर ये प्रेशर रहा तो क्रूड ऑयल भागता रहेगा और फिर इन्फ्लेशन बढ़ा रहा, अगर ये युद्ध लंबा चला। अच्छा, कुछ और बातें और साथ में आपको बताता हूँ। बाइडन इस पक्ष में नहीं है कि इसराइल कुछ भी रिटेलिएट करे। उनका मतलब ये यार यूएस में चुनाव होने वाले हैं तो भैया तुम आराम से इसको निपटा दो और हमें जबरदस्ती मत घसीटो, उनका ऐसा कहना है। जबकि ऐसा नहीं होना चाहिए, क्योंकि पीछे से Iran के तो रशिया खड़ा हुआ है, यहाँ पे फिर अमेरिका को साथ देना चाहिए जो कि हमेशा उसने दिया है, बट बाइडन थोड़ा सा अलग तरीके का इंडिकेशन दे रहे हैं। तो अभी यहाँ पे एक ही चीज समझ में आ रही है कि ये युद्ध लंबा चल सकता है, क्योंकि समस्याएं बहुत सारी हैं। हमास का भी अभी कुछ टाइम पहले आपने देखा था, कुछ महीनों पहले हमला हुआ था इसराइल पे। तो इसराइल भी यार एक हमेशा सबक सिखाने वाला कंट्री रहा है, हमेशा से उसने रिटेलिएट किया है, अपने जितने भी शत्रु रहे हैं, जैसे भी रहे हैं, जिसने भी जो भी किया उनको सबक तगड़ा सिखाया उसने। तो यहाँ पे भी वो बचने रुकने वाला तो नहीं है, ठीक है। और इधर Iran जो हमला करने की कोशिश कर रहा है आ, <laughs> इस पे इसराइल पे, तो बीच में जॉर्डन पड़ता है। अब जॉर्डन एक मुस्लिम कंट्री है, जॉर्डन का कहना भैया हमारी कंट्री के ऊपर से मिसाइल नहीं फ्लाई करके जाएगी, तो वो उसको भी वो भी उसको तबाह कर रहा है। तो यहाँ पे इसराइल के साथ जॉर्डन आ गया है। तो थोड़ा सा इस तरीके की सिचुएशन है। ऐसे ही कुछ टाइम पहले हुआ था जब हमास और ये सब वाली सिचुएशन चल रही थी, तब सऊदी अरेबिया में हज का टाइम चल रहा था, तब वहाँ पे भी मिसाइल उसके ऊपर से जा रही थी, वहाँ पे भी ऐसे ही रोका गया था। तो यहाँ पे पॉइंट ये निकल करके आ रहा है कि यार अपनी इंडिया की मार्केट, यार बड़ी सिंपल सी बात है, अब चार्ट को देख लेते हैं चल करके। जो मैंने ओवरव्यू बताया उससे आपको एक चीज समझ में आ गई होगी कि वाकई में मार्केट में करेक्शन की तो उम्मीद है, ये युद्ध लंबा चले कि नहीं। मैं आपको चार्ट दिखा देता हूँ किस तरीके के चार्ट से इंडिकेशन मिल रहे हैं, ठीक है। इसको देखते हैं, चलो चार्ट देख लो आप, मैंने चार्ट लगाया हुआ है। चार्ट अभी आप देखोगे तो मैंने पहले से मार्किंग करके रखी हुई है। अगर आपको इसमें जस्ट वेट, अगर आप इसमें देखोगे तो ये जो ऑरेंज लाइन है ना, ये ऊपर डिस्ट्रीब्यूशन चल रहा है। डिस्ट्रीब्यूशन मतलब समझते हो आप कि डिस्ट्रीब्यूट किया जा रहा है स्टॉक, डिस्ट्रीब्यूशन चल रहा है, जिन्होंने खरीदा हुआ है वो डिस्ट्रीब्यूट कर रहे हैं यहाँ पे। और देखो डिस्ट्रीब्यूशन जब होता है तो इन जनरल क्या होता है, इन जनरल क्या होता है, देखो ये यहाँ पे तो ऐसा नहीं हुआ है, यहाँ पे थोड़ा डिस्ट्रीब्यूशन हुआ है लेकिन उस हिसाब से करेक्शन नहीं हुआ और बढ़ गया है, ठीक है। एंड यहाँ पे एक्यूमुलेशन चल रहा था। इन जनरल आपको दिखाता हूँ, ये कई सारे स्टॉक में आपको पैटर्न दिखेगा, ठीक है। ये देखो यहाँ पे डिस्ट्रीब्यूशन हुआ है, करेक्शन हुआ है, यहाँ पे भी डिस्ट्रीब्यूशन है। जहाँ पे एक ही लेवल पे कई सारी कैंडल्स टॉप पे दिख जाए वहाँ पे डिस्ट्रीब्यूशन है, ठीक। वैसे इन जनरल टॉप में इस तरीके से नहीं होता। यहाँ पे देखो डिस्ट्रीब्यूशन चल रहा था, इन लोगों को पता था पहले से कुछ डिस्ट्रीब्यूशन चल रहा था और काफ़ी लंबे टाइम से नवंबर 2019 से डिस्ट्रीब्यूशन चल रहा था। उसके बाद में लमसम पीक बना है जनवरी के मिड में। तो आप सोचो कि डिस्ट्रीब्यूशन तो अच्छे टाइम से चल रहा था, फिर उसके बाद करेक्शन आया और भयंकर करेक्शन आया कोरोना वाला। तो पता तो इन लोगों को भी था पहले से कुछ, ठीक है। खैर अब यहाँ पे डिस्ट्रीब्यूशन का पैटर्न तो बन रहा। अब मैं ये नहीं कह रहा कि कोरोना जैसा करेक्शन आएगा, पॉइंट बस इतना सा है कि यहाँ पे आप ये देखो, मैं लेवल्स बता देता हूँ कि किस किस तरीके के करेक्शन के इंडिकेशंस लग रहे हैं। ये तो एक डिस्ट्रीब्यूशन का पैटर्न दिख रहा है, ठीक है, पहली चीज़, ठीक है। पी रेशियो से रिलेटेड मैंने एक वीडियो बनाया हुआ है, वो अगर आप देखोगे कि Nifty at all time high और कैसा सिचुएशन दिख रहा है। आ, ये देखो आप कि ये प्राइजेस इस चैनल के अंदर है लमसम, ठीक है, थोड़ा सा बाहर निकले हैं कुछ टाइम के लिए, उसको मैंने छोड़ दिया, इग्नोर कर दिया क्योंकि एक आध बार। उसके बाद में ये लमसम इसी के टाइम के इसी के अंदर है, ठीक है। उसके बाद में ये ऑरेंज चैनल हो गया, ऑरेंज के बाद में मैंने ग्रीन चैनल बनाया। मैंने इस टॉप को कनेक्ट किया है, इस टॉप को कनेक्ट किया है, इस टॉप को कनेक्ट किया है, तीनों से कनेक्ट करा है और फिर उसी लाइन को पैरेलल करके इसके नीचे रख दिया है। यहाँ से आपको दिखेगा कि यार अगर करेक्शन आता है तो इतना तो हो सकता है। अब वो तुरंत जा करके इसको टच कर जाएगा 21,000 समथिंग को, या टाइम लगा करके यहाँ तक जाएगा 21,700, ये तो समय बताएगा, ठीक है। उसके बाद में आ, ये हो गया आपका। अच्छा, इसके अंदर ऑरेंज वाले के अंदर रहता है तो ज़्यादा कुछ नहीं, बाईस पाँच सौ तक दिख रहा है, बाईस पाँच सौ से लेकर के यहाँ पे कहीं जल्दी हो गया तो इक्कीस बाईस हज़ार, बाईस हज़ार या इक्कीस नौ सौ पिछहत्तर समथिंग, ठीक है, इसके बीच में कहीं रहता है। उसके बाद में अगर आप देखो तो आ, ये मैंने आपको ग्रीन वाले चैनल का बता ही दिया। उसके अलावा अगर आप देखो तो एक रेड चैनल भी है। रेड चैनल में इन इस टॉप को कनेक्ट करके इस टॉप से बनाया और मैंने यहाँ पे इसका पैरेलल बनाया, ये लाइन इसकी पैरेलल है, ठीक है, ये मैंने लाइन पैरेलल बनाई, ठीक है, और फिर मैंने ये ऐसे करके छोड़ दी। ये करेक्शन अगर आप देखो तो लमसम बीस हज़ार आठ सौ तक जा सकता है और अगर जल्दी में हुआ तो ये लमसम बीस हज़ार तक ला सकता है, ठीक है। उसके बाद में फिर मैंने देखा कि यार ये पैरेलल लाइन जो मैंने रेड वाली बनाई है ना ऊपर से, ये पीछे भी कहीं जा रही है अच्छे से, ठीक है, तो पीछे अच्छे से जा रही थी तो मैंने देखा जाके कि मैंने फिर इसी बॉटम को कनेक्ट करके, ये जो बॉटम आपको दिख रहा है इस बॉटम से कनेक्ट करके मैंने एक ट्रेंड लाइन बनाई, वो भी लमसम इसी को ही मतलब एक तरीके से सपोर्ट कर रही है, ठीक है। उसके अलावा ऊपर से भी उसी का पैरेलल बनाया तो वो इस तरीके की सिचुएशन दिखा रही, तो दिखा तो रही है कि ये एक बड़ा पैरेलल चैनल है जिसके अंदर लोअर हाफ, ये लोअर हाफ है क्योंकि ये मिड लाइन है, मिड लाइन के नीचे वाले पार्ट में इस पूरे पार्ट में एक्टिविटी हो रही है और यहाँ से लग रहा है कि कुछ करेक्शन आएगा, लेकिन करेक्शन फिर से वही इतने के अंदर की बात हो रही है। अच्छा, पास्ट में करेक्शन कितने बड़े बड़े हैं वो देख लो। ये देखो, ये एक करेक्शन था लमसम सात परसेंट का, ये लमसम चार परसेंट का था, ये थोड़ा सा बड़ा लग रहा है, ये शायद दस बारह परसेंट का हो, ठीक है। यहाँ पे जो करेक्शन पूरी सारे अलग अलग लेग्स को एक साथ जोड़ लो तो लमसम देखो कितना था, लमसम सोलह सत्रह परसेंट शायद था ये वाला, पंद्रह परसेंट सोलह परसेंट, ठीक है। और अलग अलग लेग को देख लो तो दस दस बारह बारह परसेंट के लेग्स थे, ठीक है, सॉरी हाँ अट्ठारह परसेंट था ये, ठीक है। अगर एक एक लेग को देख लो तो ऐसे दस दस ग्यारह बारह परसेंट के थे, ठीक है। फिर उसके बाद में अच्छा खासा रिट्रेसमेंट, फिर गिरा, फिर अच्छा खासा रिट्रेसमेंट, तो इस, इस तरीके से बारह परसेंट से लेके अट्ठारह परसेंट तक का लेग यहाँ बन सकता है। अब क्या आपको कभी लगा था कि ये मार्केट जो गिर रही थी ये कहीं से भी बियर मार्केट थी? ये तो बुल मार्केट के बीच का करेक्शन था, तो वही है। अच्छा, वॉर्स के आसपास की एक और आपको बात बता दूं, मैंने बहुत पहले का जो वर्ल्ड वॉर थे उसके चार्ट्स को स्टडी किया था, तो वहाँ से एक चीज़ निकल के आई थी यार, वॉर के बाद में मार्केट गिरती तो है, क्रैश तो होती है, बट अब पहली बात तो ये यार ऐसे तो रशिया और यूक्रेन भी लड़ रहे हैं, तो क्या हमारी Market Crash हो जाएगी या उनकी Market Crash हो जाएगी? तो पहली बात तो ये समझिए जहाँ की कंट्रीज इन्वॉल्व होती हैं पहले मार्केट गिरती है और उसके बाद में उससे भी ज़्यादा हाई बनाती है। क्यों? इन्फ्लेशन बढ़ जाता है, इन्फ्लेशन बढ़ जाता है, आटा दाल चावल हर चीज़ का रेट बढ़ता है ना, तो स्टॉक का भी रेट बढ़ जाता है, ठीक है। स्टॉक भी बिल्कुल उसी तरीके से रिएक्ट करता है जैसे कोई कमोडिटी है, कमोडिटी की तरीके जा करके चेक करना, मेरी कह, मेरे कहने पे मत चलना, ठीक है। तो यहाँ पर अब, अब एक नया चीज़ दिखाने जा रहा हूँ आपको जो अभी तक आपने कभी देखा नहीं होगा, सोच, सुना नहीं होगा, किसी ने बताया नहीं होगा। ये एनालिसिस मैंने पास्ट में कभी बताया भी नहीं है, ठीक है, मतलब मैंने तो बताया नहीं, बाकी लोगों का पता नहीं, ठीक है। यहाँ पे अगर आप बॉटम से बॉटम देखो लमसम दो सौ दस, दो सौ ग्यारह दिन दिख रहे हैं, यहाँ से बॉटम से बॉटम देखो लमसम कितना टाइम दिख रहा है, दो सौ पंद्रह दिन।
यहाँ पे बॉटम से बॉटम देखो लमसम कितना टाइम दिख रहा है, 190 दिन, 190, ठीक है। यहाँ पे बॉटम से बॉटम देखो कितना दिख रहा है, लमसम 188, मतलब एक तरीके से 190। यहाँ से बॉटम से बॉटम लमसम 206 डेज, यहाँ पे बॉटम से बॉटम लमसम 235 डेज, ठीक है। यहाँ पे बॉटम से बॉटम 182 डेज, ये वाला अगर बॉटम देखो आप, ठीक है। और यहाँ से इस वाले को मैंने पार्ट को छोड़ दिया, फिर मैंने देखा यार यहाँ पे फिर अगेन 171 डेज लमसम, हाँ, ठीक है। उसके बाद में वन, यहाँ पे ये बॉटम से लेके ये बॉटम तक 222 डेज, ये वाले बॉटम से ले करके अभी मैंने छोड़ दिया इसको, ठीक है, इसको मैं छोड़ रहा हूँ, अभी हटा दिया। अब आप ये देख लो कि यहाँ पे सबसे छोटा कौन दिख रहा है, आ, सबसे छोटा एक मैंने 170 लमसम देखा था, 170 या 180 कुछ, ठीक है, 180, 180, आ, शायद कहीं देखा था, ये 171, ठीक है। और हाईएस्ट कितना, 235। तो 170 से 235 के बीच में कहीं जाकर के बॉटम कर सकता है, मतलब नंबर ऑफ डेज में। तो यहाँ से मैं अभी 170 से लेके 235 पहले तो बनाता हूँ, ठीक है। तो 170 से लेके 170 तो देखो यार यहाँ पे हो गया, ठीक है, तो ये तो ख़त्म, ठीक है। अब इसके टाइम से ले करके अब 235 तक ड्रॉ करता हूँ और फिर ये देखेंगे सबसे ज़्यादा एक्चुअल में बने कहाँ हैं, सबसे ज़्यादा कहाँ बने, सबसे ज़्यादा कहाँ पे प्रोबेबिलिटी है। तो आप देखोगे तो सबसे ज़्यादा आपको 211, 215, 190, 188, मतलब 188, 202, 182, अ, यहाँ पे 222। तो लमसम अगर आप इसका एवरेज टाइप देखोगे ना तो आपको लमसम 200 दिखेगा, ठीक है। अगर सबका एवरेज करोगे तो लमसम अगर मैं 200 कर दूँ, ठीक है, ये तो 234 हो गया। अब ये 234 एंड कहाँ पे हो रहा है जरा ये देख लो, ये lump sum twenty, अ, फर्स्ट ऑफ जून को लमसम हो रहा है, तो एक वो टाइम हो सकता है वहाँ जाके। उसके बाद में दूसरा पॉइंट कहाँ पे आ रहा है, अगर मैं 200 का एवरेज लूँ कि भाई 200 के अंदर अंदर हो जाए, ट्वेंटियथ ऑफ मे, तो ट्वेंटियथ ऑफ मे से लेके ट्वेंटियथ ऑफ जून के बीच में कहीं जाकर के ऐसा लग रहा है कि शायद ये बॉटम कर दे, ठीक है। अब उसके अंदर भी इसी तरीके की और साइकिल्स हैं, उनको आप और जाकर के डिटेल में स्टडी कर सकते हो। लेकिन मैंने क्या बताया आपको कि अभी यहाँ पे जो सिचुएशन है उसके बेसिस पे लग रहा है कि ये बॉटम से बॉटम, अब जैसे आप अगर इसको देख लो, ठीक है, अगर आप देख लो इसको कि यार ये बॉटम से लेके बॉटम तक और फिर यहाँ से लेके अब वही सिचुएशन है कि ये ऐसे करेगा या ऐसे करके यहाँ आ जाएगा, ये एक चैलेंज हो सकता है। सेम चीज़ यहाँ पे हुई है, ठीक है। अब क्यों मैं एक चीज़ आपको बताता हूँ कि इन जनरल, इन जनरल ऐसा हो सकता है यहाँ पे ये वाला भी एक हो, ठीक है, जिसको हमने काउंट नहीं किया, या ऐसा कुछ हो सकता है, ठीक है, जिसको हमने काउंट नहीं किया, ऐसा हो सकता है, ठीक है। तो ऐसा भी सिचुएशन हो सकता है। तो अब आपको एक बात जो ध्यान रखने वाली बता रहा हूँ, अगर इसको आप गिन रहे हो, ये पूरा बड़ा 1 2 3 एंड फोर्थ वाला जो होगा हमेशा बड़ा होगा, ठीक है, या 3 में ही अगर पूरा होना है तो थर्ड वाला जो होगा वो बड़ा होगा, तो थर्ड वाला तो ऑलरेडी पूरा हो चुका है, अब ये फोर्थ वाला है, बहुत प्रोबेबिलिटी है कि ये इतना बड़ा ना रह करके इससे बड़ा रहे, ठीक है। मतलब ये जो जिस इंटेंसिटी का यहाँ दिख रहा है उससे कहीं बड़ा दिख सकता है, क्योंकि चार, चार हिस्सों में हमेशा साइकिल डिवाइडेड रहती है। तो अगर ऐसा होता है तो यहाँ पे हमको बड़ा करेक्शन देखने को मिल सकता है।
अब वो बड़ा यहाँ पे भी एंड हो सकता है या हो सकता है कोई और नीचे का लेवल भी हो सकता है। तो अब ये प्राइसेस एक बार यहाँ अगर पहुँचते हैं तब हम देख पाएंगे। तो यहाँ पे वीडियो को एंड करूंगा। उम्मीद करता हूँ कि आपको बहुत अच्छा लगा होगा। अगर आपको वैल्यू मिली, वैल्यूएबल लगा ये वीडियो, तो प्लीज़ अपने फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर करिए। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर करिए। आशा करता हूँ नेक्स्ट वीडियो में फिर से आपसे मिलने की। मैं Ruchir Gupta from Ruchir Gupta training academy. धन्यवाद आपके समय के लिए।